आशा करता हूं कि आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और पूरी तरह से लक्ष्य के प्रति समर्पित होंगे, राष्ट्र के प्रति समर्पित होंगे और देशभक्ति की भावनाओं से पूरी तरह से ओतप्रोत होंगे। मैं आप मेरे स्क्रीन पर देख ही रहे हैं, मैं एक ऐसे भारत के व्यक्तित्व को लेकर आया हूं जिनके नाम की मुझे जरूरत नहीं है, ना आपको जरूरत है, क्योंकि उनकी पहचान ही उनका काम है। और स्वाभाविक रूप से एक विदेशी महिला होते हुए भी उन्होंने भारत के लिए जो काम किया वो भारत के लोगों के लिए हमेशा प्रेरणा का स्रोत बना रहेगा। मैं कह सकता हूं कि एनी बेसेंट डेफिनेटली हिंदुस्तान के काम, चाहे वो धर्म सुधार आंदोलन हो, चाहे हिंदुस्तान का राष्ट्रीय आंदोलन हो, उनमें उनका सबसे बड़ा रोल रहा है। मैं आज एनी बेसेंट जी के ऊपर कुल मिला के कहीं ना कहीं कुछ चीजें लेकर आ रहा हूं। इन्हें कहीं ना कहीं निश्चित रूप से भारतीय नवजागरण का अग्रदूत तक कह दिया गया, इन्हें भारतीय नवजागरण का अग्रदूत तक कहा गया है, इनको मां बसंत तक कहा गया है। और आपको बताना चाहता हूं कि कहीं ना कहीं इनका जन्म तो इंग्लैंड में हो रहा है। आपको बताना चाहता हूं इनका जन्म तो अठारह सौ सैंतालीस में लंदन में, इंग्लैंड में हुआ, लेकिन उसके पश्चात धीरे धीरे इनकी भावनाएं, इनके थॉट, इनके विचार, मेरा यह मानना है कि भारत से ज्यादा, बहुत ज्यादा ओतप्रोत थे। और इसी समय आपको बताना चाह रहा हूं कि कहीं ना कहीं अठारह सौ पचहत्तर में न्यूयॉर्क में थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना हो रही है। और थियोसॉफिकल सोसाइटी की जो स्थापना हो रही है कुलना के कर्नल अल्काट के द्वारा, मैडम ब्लावट्स्की के द्वारा, जिस थियोसॉफिकल सोसाइटी का कहीं ना कहीं थॉट जो था वो भारतीय दर्शन है, वो कहीं ना कहीं वेदांत दर्शन है, वो योग दर्शन है, वो कह सकते हैं बौद्ध दर्शन से प्रभावित लोग जो है थियोसॉफिस्ट हैं। और थोड़ा सा मैं इस विषय को लेकर आगे बढ़ना चाहता हूं। थियोसॉफिकल सोसाइटी की बात अगर हम लोग करें तो अठारह सौ अट्ठासी में एनी बेसेंट भी लंदन में रहते हुए थियोसॉफिकल सोसाइटी से जुड़ जाती हैं। वो थियोसॉफिकल सोसाइटी से जुड़ गई। और थोड़ा सा मैं इस विषय को लेकर आप बात करना चाहता हूं कि अठारह सौ तिरानवे में, अठारह सौ तिरानवे में जब शिकागो में प्रथम विश्व धर्म सम्मेलन चल रहा है, जहां पर विवेकानंद ने कुलना के कहने की दुनिया को बताया कि भारत के लोग भी आध्यात्म से कुलना या भारत का आध्यात्म कितनी ऊंचाइयों तक है। आपको बताना चाहता हूं कि अठारह सौ तिरानवे के शिकागो विश्व धर्म सम्मेलन में स्वामी विवेकानंद ने भारत के आध्यात्म से दुनिया को परिचित कराया और वहां पर एनी बेसेंट भी मौजूद थी। और एनी बेसेंट ने जब देखा कि भारत का एक कुलना के कहीं कहीं तपस्वी आया हुआ है, भारत का एक सन्यासी आया हुआ है, जिसने पूरे अमेरिका को नहीं पूरी दुनिया को अपने कुलना के कहीं कहीं निश्चित रूप से भाषण से, अपने वेदांत के तर्क से जो है प्रभावित कर रखा है, तो एनी बेसेंट ने निर्णय लिया कि मेरा अब अगला ज, अगला जीवन जो रहेगा, यानी आगे का जो समय रहेगा वो भारत में व्यतीत होगा। मैं कह सकता हूं कि स्वामी विवेकानंद के इन भाषणों से बहुत ज्यादा एनी बेसेंट जी प्रभावित हुई और प्रभावित होने के पश्चात अंततः अठारह सौ तिरानवे में वो भारत आ जाती हैं। और अठारह सौ तिरानवे में जब अठारह सौ तिरानवे में भारत आ जाती हैं तो आपको बताना चाहता हूं कि विदेशी महिला है लेकिन भारत की सभ्यता और संस्कृति से उसको कितना प्रेम है।
उन्होंने काशी के तटों पर अठारह सौ तिरानवे से लेकर उन्नीस सौ छह तक बहुत लंबी साधना की है। और कुल मिला के कहने के वेदांत दर्शन से प्रभावित रही, वो हमारे दर्शन से प्रभावित रही। उन्होंने भारतीय भोजन को, भारतीय वस्त्र को कुल तरह से अपना लिया। और कहीं ना कहीं निश्चित रूप से मैं कहना चाहता हूं कि वो जानती हैं कि भारत को शिक्षा के माध्यम से ही कुल मिला के एक तरह से कह सकते हैं कि सामाजिक बुराइयों से दूर किया जा सकता है, धार्मिक कर्मकांडों से दूर किया जा सकता है, धार्मिक कुप्रथाओं से दूर किया जा सकता है। इसीलिए अंततः उन्होंने काशी के महाराज प्रभु नारायण सिंह से याचना की। उन्होंने कहा कि आप मुझे कुछ जमीन दीजिए, मैं यहां पर कुल मिला के कहने की एक शैक्षणिक संस्थान खोलना चाहती हूं। प्रभु नारायण सिंह जी जो काशी नरेश थे, उन्होंने उनको जमीन अवेलेबल, अवेलेबल कराया और अठारह सौ अंठानवे में बनारस सेंट्रल हिंदू कॉलेज की स्थापना हुई। यही अठारह सौ अंठानवे में बनारस सेंट्रल हिंदू कॉलेज जो एनी बेसेंट ने स्थापित किया, यही पंडित मदन मोहन मालवीय के प्रयासों से कहीं ना कहीं बीएचयू में उन्नीस सौ सोलह में कन्वर्ट हो रहा है। मैं कह सकता हूं कि उन्होंने भारत को शैक्षणिक जगत से परिचित कराया और भारत के लोगों को शिक्षा के मार्ग पर ले जाकर उनको सामाजिक कुप्रथाओं से लड़ने के लिए प्रेरित किया है, क्योंकि समाज सुधार के क्षेत्र में भी उनका बहुत बड़ा योगदान है। उन्होंने बाल विवाह, उन्होंने सती प्रथा, उन्होंने बहु विवाह, उन्होंने पर्दा प्रथा, इन सभी सामाजिक बुराइयों के खिलाफ एक बहुत बड़ा आंदोलन किया। मैं यहां तक कह सकता हूं, मैं ये कह सकता हूं कि विदेशी महिला होने के पश्चात भी अंततः भारत के सामाजिक सुधार के लिए बहुत ज्यादा प्रेरणा स्रोत है। आप जानते हैं, पूरब के समाचार पत्र, पश्चिम के समाचार पत्र, जो यूरोप के समाचार पत्र हैं उनको पूरब का सितारा कहते हैं। भारत के लोग उनको मां बसंत कहा करते थे। और मैं कह सकता हूं कि एनी बेसेंट जी का कुल मिला के बहुत बड़ा रोल भारत के धर्म सुधार आंदोलन में ही नहीं रहा है, भारत के कुल मिला के समाज सुधार आंदोलन में भी रहा है और भारत के राष्ट्रीय आंदोलन में भी रहा है। उन्नीस सौ सात में कर्नल अल्काट की मृत्यु के पश्चात अंततः कुल मिला के थियोसॉफिकल सोसाइटी के अध्यक्ष बनी और थियोसॉफिकल सोसाइटी के अध्यक्ष बनने के पश्चात अंततः हिंदुस्तान के राष्ट्रीय आंदोलन में सबसे बड़ा उनका योगदान यह है कि उन्होंने होम रूल आंदोलन चलाया। उन्नीस सौ सोलह में उन्होंने तिलक के साथ, बाल गंगाधर तिलक के साथ होम रूल आंदोलन चलाती हैं और जिसका लक्ष्य क्या है कि भारत में भारत के लोगों को संवैधानिक मार्ग पर चलते हुए स्वशासन की प्राप्ति होना चाहिए। यानी वो भारत के लोगों के लिए स्वशासन की कुल मिला के प्रयास कर रही हैं, जिसके लिए उन्होंने होम रूल आंदोलन चलाया। और उनके होम रूल आंदोलन का नतीजा भी निकला कि बीस अगस्त उन्नीस सौ सत्रह को इस होम रूल आंदोलन के सामने झुकते हुए कहीं ना कहीं भारत सचिव मांटेग्यू को घोषणा करनी पड़ी कि हम शीघ्र ही भारत में उत्तरदायी शासन की स्थापना करने जा रहे हैं। मैं ये कहना चाहता हूं कि एनी बेसेंट जी एक विदेशी महिला हैं, लेकिन कहीं ना कहीं निश्चित रूप से भारत की धरती से उनका अथाह प्रेम है। यह भारत के लोगों के लिए प्रेरणा का स्रोत बनना चाहिए। मैं ये कहना चाहता हूं, वो ये कहा करती थी कि भारत क्या है, उनकी उदारता तो देखिए। वो कहती थी कि भारत क्या है, भारत सभी दुनिया के धर्मों का आशियाना है।
मतलब भारत के भारत के विषय में सबसे बड़ी परख इन कुल मिला के एनी बेसेंट की है। वो भारत को समझ चुकी हैं। वो कहती हैं कि भारत को कुल भारत वो वह देश है जिसने दुनिया के सभी धर्म के लोगों को अपने यहां शरण दे रखी है। मैं ये कहना चाहता हूं, वो पश्चिम की सभ्यता और संस्कृति और भारत की सभ्यता और संस्कृति की तुलना कहती हैं और वो कहती हैं कि भारत की सभ्यता और संस्कृति दुनिया में श्रेष्ठ है। वो ये कहती है कि भारत के सभ्यता और संस्कृति तक पश्चिम को पहुंचने में बहुत अधिक समय लगेगा। इस प्रकार से एनी बेसेंट निश्चित रूप से भारत की सभ्यता और संस्कृति से तो प्रेम करती हैं, एक राष्ट्र प्रेम का भी जज्बा उनके मन में था। मैं कह सकता हूं कि कहीं ना कहीं निश्चित रूप से how India wrought for freedom, how India wrought for freedom Annie Besant की एक बहुत बड़ी रचना है, उनके भारत के प्रेम की झलक को बताता है। वो how India wrought for freedom में कहती है कि भारत मेरी मदरलैंड है, भारत मेरी मातृभूमि है। मैं भारत के उन लोगों को कहता हूं कि आपको प्रेरणा लेनी चाहिए। कुछ लोग इस धरती पर ही जन्म लेते हैं, कुछ लोग इस धरती पर ही जीते हैं, कुछ लोग इस धरती के ऊपर ही कुल के कहीं कहीं निश्चित रूप से भारत के अंदर ही सब कुछ करते हैं, लेकिन फिर भी भारत के प्रति उनका वफादारी पर शक हो जाता है। क्यों हो जाता है? मैं यही बात आपको कहना चाहता हूं कि भारत में कुछ लोग ऐसे भी हो, कुछ कोई भी हो सकता है जो कहीं ना कहीं आतंकवाद की घटनाओं से जुड़े हुए हैं, जो कहीं ना कहीं देश विरोधी ताकतों के साथ जुड़े हुए हैं, जो देश की एकता और अखंडता के लिए खतरा बने हुए हैं। मैं उन लोगों को कहना चाहता हूं कि एक विदेशी महिला से शिक्षा लीजिए, एक विदेशी महिला से शिक्षा लीजिए, जो विदेशी महिला होने के पश्चात वो भारत को अपनी मातृभूमि मानती है, वो भारत को सभी धर्मों का आशियाना तक मानती है। मैं इसलिए आपको कहना चाहता हूं, इस प्रकार से एनी बेसेंट का योगदान भारत के राष्ट्रीय आंदोलन में बहुत बड़ा योगदान है। डेफिनेटली मैं हम कह सकते हैं कि एनी बेसेंट का नमन होना चाहिए। और भारत की तुलना की इस आयरन लेडी, इनको भारत की आयरन लेडी तक कह दिया गया, इस भारत की आयरन लेडी का कहने के इतना सम्मान होना चाहिए कि देश के युवाओं को तुलना के प्रेरणा की स्रोत बनी रहे। मैं यह कहना चाहता हूं। और अंततः निश्चित रूप से भारत के राष्ट्रीय आंदोलन में कद होने के पश्चात 1917 में अंततः कलकत्ता कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता करती हैं और 1924 के बेलगांव अधिवेशन में जब ये भाग लेती हैं, जिसकी अध्यक्षता गांधी जी कर रहे थे, वहीं से सक्रिय राजनीति से उन्होंने अपने को संन्यास लिया। इनकी इच्छा तो यही थी कि मेरा जीवन का अंतिम सांस काशी काशी के तटों पर हो। क्या प्रेम है महाराज कि काशी के तटों पर वो अपने प्राण त्याग करना चाहती थी, लेकिन अंततः उनके जीवन का अंतिम समय मद्रास के अडियार में व्यतीत होता है, क्योंकि वहां थियोसोफिस्ट आंदोलन का या थियोसोफिकल थियोसोफिकल सोसाइटी का अंतर्राष्ट्रीय कार्यालय बन चुका है। और 1933 में इस महान आत्मा का कुल मिला के कह सकते हैं कि 1933 में उनका जीवन एक तरीके से उनका अंत होता है, मद्रास अडियार में उनकी मृत्यु होती है। मैं कह सकता हूं कि एनी बेसेंट भारत के लोगों के लिए हमेशा प्रेरणा का स्रोत बने रहेंगी और मैं उनको कहीं ना कहीं शत शत नमन करता हूं। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। आप सबको प्रणाम करता हूं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।